हेले अब्रिवन कैसे हो आप सब एक बाद पुना हाँ स्वागत है आप सभी का हमारे अपने यूटूब चैनल सिव कोचिंग क्लासस पर उमीद करते हैं आप सभी मस्त होंगे बेतर होंगे आप सभी की पढ़ाई वैच्छेस चल रही होगी आज की इस वीडियो यहाँ पे हम तीन ऐसे यहाँ पे छोटे छोटे कोस्टन यानिकि जो दो अंको वाले important कोस्टन एं वो आपको आज किस वीडियो में यहाँ पे cover कराने वारे हैं तो चलिए सीदे वीडियो को start करते हैं संबसे पहला जो प्रशन हो यह है कि पुरुसों में जो ब्रसन होती है वो उधर वार्सिक एक्जाम हो चाहिए वो आपका आयनुवाल या वार्सिक एक्जाम हो हर एक एक्जाम के लिए यह question काफी important है तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि जो पुरुसों में ब्रसन होते हैं कि यह जो ब्रसन कोस होते हैं यह वार्डी के temperature से बार्डी का जितना temperature है उससे 2-3 degree Celsius temperature कम इस्थाबित करते हैं माल लीजे कि बार्डी का temperature यदि 37 degree Celsius है तो यह ब्रसन कोस का temperature जो है 34 degree Celsius ही बना करके रखते हैं तो कुल मिला करके जो ब्रसन होते हैं यह ब्रसन कोस का जो तापमान होता है उसको बार्डी के तापमान से जितना बार्डी के तापमान होगा उससे 2-3 degree Celsius तापमान कम बना करके रखते हैं और यह जो 2-3 degree Celsius कम तापमान होता है यह सुक्रारूओं के परिपक्वन के लिए तथा सुक्रारूओं के विकास के लिए अवस्यक माना जाता है कहने के मतलब यह है कि यदि वाड़ी के टमप्रेचर से 2-3 degree temperature यदि कम होगा तो यह temperature अनुकूल होता है सुक्रारूओं के विकास के लिए अर्थात सुक्रारूओं के परिपक्वन होने के लिए तो कुल मिला करके आपको बताना है कि पूरूसों में एक जोड़ी ब्रसन उदर गुहा के बाहर ब्रसन कोस में इस्थित होते हैं और यह बेसिकली यह सुक्रारूओं को परिपक्वन होने के लिए 2-3 degree Celsius कम तापमान इस्थापित करते हैं जिस कारण से पूरूस जो है ब्र दूसों में एक जोड़ी ब्रसन जो होते हैं वो उदर गुहा के बाहर ब्रसन कोस में इस्थित होते हैं और ब्रसन कोस जो होता है यह सरीर की तापमान से 2-3 degree Celsius तापमान कम इस्थापित करता है जो कि सुक्रारूओं के परिपक्वन के लिए आवस्यक माना जाता है चलिए आप सभी को पता है कि जो लेडिंग कोसिकाएं होती है या बिसिकली आप लेडिंग कोसिकाओं में आप देखेंगे कि लेडिंग कोसिकाएं कहां पाय जाती है तो यह लेडिंग कोसिकाएं ब्रसन के अंदर ही पाय जाती है तो ब्रसन के अंदर जो लेडिंग कोसिकाएं प यह ब्रसन के अंदर पाई जाती है यह अर्थाट टेस्टिस के अंदर पाई जाती है तो मानों में आप पाएंगे कि मानों नर के जो ब्रसन होते हैं ब्रसनों में लेडिंग कोशिकाएं उपस्थित होती है और यह लेडिंग कोशिकाएं जो होते हैं यह बेसिकली लिंग से स स्रावण नहीं कर पाएंगी और पुरुसों में जो यावना वस्था है अर ठाथ जो बालकों में यावन प्रारंब होता है वो यावन प्रारंब नहीं हो पाएंगा क्योंकि ये लेडिंग कोशिका एक विसेश प्रकार के टेस्टो इस्टेरान हार्मोन्स का स्रावण करती है जो कि बेसिकली लिंग हार्मोन्स माना जाता है और यदि इन कोसिकाओं को निकाल दिया जाए या किसी भी कारण लीडिंग कोसिकाओं नस्ट हो जाती है तो टेस्टो इस्टेरान हार्मोन्स का स्रावण नहीं हो पाएगा और किसी भी मेल के अंदर जो sexual activity जाने कि जो लेंगी के लच्छन होती हैं उनका विकास नहीं हो पाएगा अर्थात उनका विकास रुख जाएगा तो आपको बताना है कि लीडिंग कोसी का हैं जो होती है ब्रसन के अंदर पाई जाती हैं और यह लिंग से समबंदित एक हर्मोन्स का स्रावर करती हैं जो कि टेस्टोइस्टेरान हर्मोन्स है और यदि लीडिंग कोसी का हैं नस्ट हो जाती है तो टेस्टोइस्टेरान हर्मो कसरावर नहीं होगा और पूर्सों में लेंगिक लच्छनों का विकास क्रमसा धीरे-धीरे करके रुख जाएगा इसके बाद देखिए एक आखरी कोस्चान अक्सर आपकी एक्जाम में पूछा जाता है कि अंड जनन की प्रक्रिया में सामिल हार्मोंस अब आप कहेंगे कि सर चाहे वो अंड जनन की प्रोसेस हो चाहे वो सुक्रारू जनन की प्रोसेस हो दोनों ही प्रोसेस में ये दोनों ही हर्मोंस कारगरिया एक्टिव होते हैं सबसे पहले तो आपको याद रखना है एक होता है LH हर्मोंस इसको हम कहते हैं LUTINIZING हर्मोंस और दूसरा होता है FSH हर यानी जिसको हम कहते हैं Follicle Stimulating Hormones यानी प्रेरेकपुटिका हर्मोंस तो कुल मिलाकर कि ये दोनों हर्मोंस ऐसे हर्मोंस हैं जो कि किसी भी मेल या फी मेल के अंदर जो अंड़ेजनन या सुकरिजनन की प्रक्रिया होगी उसका हर्बोरल कंट्रोल करते हैं यानि की उस पर नियंत्रन रखते हैं तो दोनों हर्मोन्सों के नाम आपको याद रखना है यहाँ पे देखिए यह जो चारों कोस्टन बन रहे हैं इनको आपको अच्छे से तयार करने हैं क्योंकि डेपनेट रूप से कोई ने कोई कोस्टन आपके अभी त्रेमासिक एक्जाम में ही जरूर देखने को मिलेंगे तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आयोगी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिए साथी साथ दोस्तों के बीट जादा सजादा वीडियो को सेयर कीजिए चैनल प्यादी नए है तो चैनल को सब्सक्राइब आवास से कर लें साथी साथ वैल आइकान प्रेस कर लें मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद बंदे मात्रम